करेले की सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है, लेकिन ये सब्ज़ी हर किसी को पसंद नहीं आती है क्योंकि इसमें थोड़ी सी कड़वाहट होती है। आज हम जिस तरीके से करेले बनाएंगे, यकीन मानिए करेले बिल्कुल भी कड़वे नहीं होंगे और सब्ज़ी इतनी टेस्टी बनेगी कि जिन्हें करेले पसंद नहीं हैं वो भी उंगलियां चाट चाट कर सब्जियां खाएंगे। Hello everyone, you are welcome in my YouTube channel LatestRecipes@Sonam. हमने यहाँ पे लिए हैं 250 ग्राम करेले। इनको हमने धोकर अच्छी तरह से वॉश कर लिया है। इन इनका छिलका बिना हटाए हुए हम इनको इस तरह से कद्दूकस कर लेंगे। मैं इनको हल्के हाथ से कस रही हूँ तो इनके बीज नहीं कस रहे हैं। अभी मैं इनको प्रेशर देते हुए जब कस रही हूँ तो इनके बीज भी अच्छे से कसे जा रहे हैं। सारे करेले हम इसी तरह से कद्दूकस कर लेंगे और ये देखिए कितने अच्छे से ये कस गए हैं। और जो छोटे-छोटे पीस बच गए हैं इन्हें हम चाकू से बारीक सा कट कर देंगे। अब हम एक पैन गैस पे रखेंगे और उसमें डाल देंगे आधा चम्मच घी। घी जैसे ही गर्म हो जाएगा और हल्का सा मेल्ट हो जाएगा, हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच चने की दाल, एक चम्मच मूंगफली, साथ ही डाल देंगे एक चम्मच कोकोनट पाउडर। इन सभी को हम एक से डेढ़ मिनट तक मीडियम फ्लेम पे भून लेंगे। ये देखिए डेढ़ मिनट में ये अच्छे से भुन गए हैं, इनका कलर चेंज हो गया है। गैस हम बंद कर देंगे और इनको थोड़ा दरदरा सा कूट लेंगे। इस तरह से हमने इनका पाउडर सा बना लिया है। इधर हमने कढ़ाई में कर लिया है तेल गरम और उसमें डाल देंगे कटे हुए दो से तीन प्याज। प्याज को हम सारे पीसेज अलग होने तक भूनेंगे। गैस का फ्लेम हम तेज़ रखेंगे। जैसे ही पीस अलग हो जाएंगे हम इसमें डाल देंगे कसा हुआ करेला। यहाँ पे हमने प्याज को सॉफ्ट नहीं किया है, सिर्फ खाली पीस अलग होने तक ही इनको भूना है। अब हम इन दोनों को अच्छी तरह मिक्स कर देंगे। गैस का फ्लेम हम बिल्कुल तेज़ रखेंगे क्योंकि करेले के अंदर मॉइस्चर होता है और हम जब गैस का फ्लेम तेज़ रखेंगे तो ये बहुत जल्दी ड्राई हो जाएंगे। करीब पाँच मिनट तक हमने इनको तेज़ गैस पे भूना है और पाँच मिनट में ये अच्छे से ड्राई हो गए हैं। ये देखिए कितना अच्छा करेले पे कलर आ गया है, क्योंकि करेले की सब्ज़ी थोड़ी क्रिस्पी अच्छी लगती है, सॉफ्ट नहीं। ये देखिए कितने अच्छे क्रिस्पी हमारे करेले हो गए हैं। इनको हम अलग से निकाल लेंगे। फिर से कढ़ाई में हमने एक चम्मच तेल गरम किया है और डाल दिया है जीरा, तेज़पत्ता और लाल मिर्ची। इनको हम 30 सेकंड के लिए मीडियम फ्लेम पे भून लेंगे। साथ ही हम डाल देंगे कटा हुआ लहसुन। लहसुन के साथ में आप हरी मिर्ची या फिर अदरक डाल सकते हो। जैसे ही लहसुन भुन जाएगा डाल देंगे बारीक कटा हुआ एक टमाटर। चाहे तो आप टमाटर की प्यूरी भी यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हो।
टमाटर को हम अच्छी तरह से भून लेंगे। ये देखिए टमाटर भी भूनकर अच्छी तरह क्रिस्पी हो गया है। इसमें डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक, आधा चम्मच हल्दी, एक चम्मच लाल मिर्ची, एक चम्मच अमचूर पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला और अच्छी तरह से इन सभी को मिक्स कर देंगे। फिर इसमें डाल देंगे भुनी हुई मूंगफली और चने की दाल का पाउडर। इसको भी हम अच्छी तरह मिक्स करेंगे और एक से दो मिनट तक फिर से भून लेंगे। अब इसमें डाल देंगे भुने हुए करेले और प्याज। सारे मिक्सचर को हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। गैस का फ्लेम हमने यहाँ पे मीडियम किया हुआ है। अब हमने इसमें डाल दिया है एक कप पानी। पानी को हम अच्छी तरह करेले और इसकी सब्जी में मिक्स कर देंगे और मीडियम फ्लेम पे ढककर करीब 10 मिनट के लिए इसको कुक करेंगे। 10 मिनट बाद देखिए सब्जी में से बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है, साथ ही ये सब्जी बहुत अच्छी भी बनके तैयार हुई है। आप एक बार karela ki sabji इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिए। यकीन मानिए फ्रेंड्स, आपको ये सब्जी बहुत ही पसंद आने वाली है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही LatestRecipes@Sonam चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई रेसिपी के साथ में। तब तक के लिए आप इस सब्जी को एंजॉय करें।